नमस्कार मित्रों, आज हम लेकर के आए हैं सामान्य अध्ययन का तीसरा सेट, जो कि जी आई सी प्रवक्ता की वैकेंसी का जो भर्ती का जो परीक्षा है उन्नीस नौ दो हज़ार इक्कीस को जो परीक्षा होने जा रही है, उसमें ये क्वेश्चन आने हैं। सामान्य अध्ययन के चालीस क्वेश्चन उसमें आने हैं और अस्सी क्वेश्चन सब्जेक्ट के आने हैं। इसमें वन बाई थ्री का निगेटिव मार्किंग भी है। शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन को। तो इसका पहला क्वेश्चन आज के प्रैक्टिस सेट का है, खाद्यान्नों की कृषि सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी। खाद्यान्नों की कृषि, अब यहाँ ऑप्शन दे रखा है नवपाषाण काल, मध्य पाषाण काल, पुरापाषाण काल, प्रोटो ऐतिहासिक काल। तो किस में ये प्रारंभ हुई थी? तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारे पास है ए। अगर आवाज़ आप लोगों को कम आ रही है तो ईयरफोन या हेडफोन का ज़रूर यूज करें, जिससे आप तक सही आवाज़ पहुंच सके। अब नवपाषाण काल की अगर हम बात करें तो यहीं से शुरुआत होती है सही मानव जीवन की। खाने की जो भी कच्चा पक्का जैसा पहले खाया जाता था, उस सबको अब सही तरीके से खाने की बात यहाँ होने लगी थी। कृषि कार्य से संबंधित उपकरणों के भी यहाँ पर आविष्कार होने लगे थे और जीवन जो है एक इकट्ठे होकर रहने शुरू हो गए थे। एक गांव बना करके यहाँ पर रहना शुरू हो गए थे। बर्तनों की भी यहाँ आवश्यकता पड़ी तो बर्तनों के भी आविष्कार यहाँ पर स्टार्ट हो गए थे। इस तरह से नवपाषाण काल में ही खाद्यान्नों की कृषि का सर्वप्रथम प्रारंभ माना जाता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान अब पाकिस्तान में है? यानी सिंधु सिंधु घाटी सभ्यता का वर्तमान में कौन सा स्थान पाकिस्तान में है? कालीबंगा, हड़प्पा, लोथल और आलमगीरपुर, चार यहाँ ऑप्शन दे रखे हैं। तो यहाँ पर जो सही आंसर है, राइट आंसर है, वो है हमारे पास हड़प्पा। हड़प्पा की अगर हम बात करें तो ये हड़प्पा पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के मांटगोरी ज़िले में रावी नदी के किनारे पर स्थित है। सर्वप्रथम 1921 में दयाराम साहनी द्वारा उत्खनन करके प्राचीन सिंधु घाटी सभ्यता का उद्घाटन किया गया था। अगर हम बात करें कालीबंगा की, कालीबंगा की अगर हम बात करें तो सैंधव सभ्यता के स्थल कालीबंगा राजस्थान के ये श्रीनगर जिले में घग्गर नदी के बाएं किनारे पर स्थित है। इसकी खुदाई 1961 में बी बी लाल तथा बी के थापर द्वारा की गई थी। अगर हम बात करें लोथल की, बात अगर हम लोथल की करें तो लोथल जो है वो गुजरात राज्य में स्थित है। इसकी खुदाई 1956 से बासठ के मध्य एस आर राव द्वारा की गई थी। आलमगीरपुर की अगर हम बात करें तो आलमगीरपुर पूरा स्थल हिंडन नदी के किनारे पर किनारे उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में ये स्थित है और इसकी जो खोज हुई थी उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में यज्ञदत्त शर्मा ने की थी इसकी खोज। सबके बारे में आपको यहाँ पर जानकारी मिल चुकी है। फिलहाल इसका जो राइट आंसर है वो हड़प्पा। अगले क्वेश्चन की ओर हम चल रहे हैं और अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, निम्नलिखित इतिहासकारों में से कौन सा अलाउद्दीन के दक्षिणी अभियान में उसके साथ था? हसन निवाजी, मिनहाज, अमीर खुसरो, जियाउद्दीन जियाउद्दीन बरनी। ये चार ऑप्शन हमारे पास में है। इसका जो राइट आंसर है वो हमारे पास में राइट आंसर है अमीर खुसरो इस समय इसके साथ में था, अमीर खुसरो। अब अगर अमीर खुसरो की यहाँ पर बात करें और पूरे की अगर यहाँ पर बात करें तो अलाउद्दीन खिलजी के दक्षिण अभियान में अमीर खुसरो ही इसके साथ में था। ये बात यहाँ क्लियर हो क्लियर हो गई है। अमीर खुसरो ने खजाइन उल फुतूह, जिसको तारीख अलाई भी कहा जाता है, इसमें अलाउद्दीन खिलजी की दक्षिण विजयों का उल्लेख किया है। एक बुक का नाम है, एक किताब या सार का नाम हम कह सकते हैं खजाइन उल फुतूह, जिसे तारीख अलाई, इसमें इसका उल्लेख किया हुआ है। अलाउद्दीन खिलजी के दक्षिण विजय का विवरण देते हुए अमीर खुसरो ने कहा भी है कि मलिक गफ मलिक काफूर के साथ एक हजार ऊँट दिल्ली लौटे तो लदे कोष से कराह रहे थे, यानी वो ऊँटों के ऊपर इतना लादा गया था, इतना वजन था इनका कि वो ऊँट कराह रहे थे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। स्पीड अगर कम लगे आप स्पीड को बढ़ा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में तंबाकू की खेती किसके शासनकाल में आरंभ की गई थी? अकबर, जहांगीर, शाहजहां या फिर औरंगजेब। तो तंबाकू की जो खेती स्टार्ट की गई थी वो की गई थी जहांगीर के द्वारा।
यानी जहांगीर के जब शासनकाल था तब इसको शुरू किया गया था। अगर इसकी हम इतिहास की बात करें तो भारत में जो था तंबाकू 1605 ईस्वी में पुर्तगालियों द्वारा लाई गई थी और इसके बाद ही तंबाकू भारत के जन सामान्य में बहुत लोकप्रिय हो गई, यानी लोग इसको पीना शुरू इसको कर दिया। भारत में तंबाकू की खेती जहांगीर ने के शासनकाल में आरंभ हुई, इसकी खेती भी शुरुआत हो गई थी। भारत में तंबाकू खेती जहांगीर के शासनकाल में जब ये आरंभ हो गई, उसके कुछ ही वर्षों में तंबाकू पीने की ऐसी लत लोगों को लग गई कि ये बहुत ही अधिक तंबाकू का नाम प्रचलित हो गया। ये नुकसान देने की आदतें भी इसमें नुकसान तो देंगी ही देंगी, नुकसानदायक तो है ही है। इन आदतों से बचाने के लिए 1617 ईस्वी में जहांगीर को निषेध कानून भी जारी करना पड़ा था, किंतु इस कानून का कोई भी असर नहीं हुआ था। निवासी, यात्री सब लोग इसको पी रहे थे डट के। तंबाकू की लोकप्रियता बनी ही रही। इटालवी यात्री मनुची ने लिखा भी है इसके बारे में कि अकेले दिल्ली में, इसके बारे में लिखा है भारत के बारे में कि अकेले दिल्ली में तंबाकू पर लगाई गई चुंगी से प्रतिदिन पाँच हजार रुपये प्राप्त हुआ करते थे। कब की बात है? 1617 ईस्वी की बात है ये। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, ब्रिटिश जर्नल जिसने हैदर अली को पोर्टोनोवा के युद्ध में हराया था। अब वो captain Popham, sir Eyre Coote, sir Hector Munro, general Goddard, ये हमारे पास ऑप्शन है। राइट आंसर जो इसका है वो हमारे पास है सर आयर कूट, बी ऑप्शन इसका राइट है। जब ब्रिटिश शासन जब था तो ब्रिटिश जर्नल, इसमें ब्रिटिश जनरल सर आयर कूट ने हैदर अली को पोर्टोनोवा के युद्ध में हराया था, लेकिन कब हराया था? ये नवंबर 1781 में पराजित किया था। यहाँ आपका ये क्वेश्चन भी बन जाता है कि आखिर कब हराया था, तो आपको ये क्वेश्चन भी मिल जाता है 1781 में। एक क्वेश्चन आपका ये भी हमारा तैयार यहाँ हो जाता है। इसी युद्ध में हैदर अली घायल हुआ था। इसी युद्ध में हैदर अली घायल हुआ था और इसी युद्ध की वजह से, घायल होने की वजह से ये इसकी मृत्यु भी हुई थी। यहाँ पर एक क्वेश्चन ये भी हो जाता है कि किस तारीख को हैदर अली की मृत्यु हुई, तो मृत्यु हुई थी 1782 में। 1782 में इसकी मृत्यु हुई।
और सत्रह सौ बयासी में मृत्यु जब हुई है तो ये मृत्यु हुई है सात दिसंबर, यानी सात बारह सत्रह सौ बयासी में इसकी मृत्यु हो गई। यहाँ कई क्वेश्चन आपके कंप्लीट होते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? अठारह सौ सत्तावन। ऑप्शन दे रखा है चर्चिल, पामस्टर्न, एटली, ग्लैडस्टोन। तो यहाँ हमारे पास जो राइट आंसर है वो है पामरस्टन। सन तो दे ही रखी है अठारह सौ सत्तावन। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री पामरस्टन थे। और आगे अगर इनकी बात करें तो विंस्टन चर्चिल द्वितीय विश्व युद्ध के समय प्रधानमंत्री थे। लेबर पार्टी के क्लीमेंट एटली भारत की स्वतंत्रता के समय प्रधानमंत्री थे। अगर भारत के स्वतंत्रता के समय की बात करें तो लेबर पार्टी के क्लीमेंट एटली भारत के स्वतंत्रता के समय प्रधानमंत्री थे। वहीं उदारवादी विलियम ग्लेडस्टोन, यहाँ जो नाम ये सब दे रखे हैं, ये अट्ठारह और अठारह सौ बानवे से चौरानवे तक ब्रिटिश प्रधानमंत्री रहे थे। यहाँ सबकी यहाँ पर अलग अलग बात यहाँ हो गई है। अगले क्वेश्चन की तरफ को बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन हमारे पास है, 1920 में निम्नलिखित में से किसने अपना नाम परिवर्तित कर स्वराज्य सभा रख लिया था? ऑप्शन है Hindu Mahasabha, South Indian Liberal Federation और डी है the Servant of India Society. किसने अपना नाम परिवर्तित कर लिया था? तो राइट आंसर जो इसका है वो है A, All India Home Rule League. इसने अपना नाम परिवर्तित करके स्वराज्य सभा रख लिया था। और ये सन तो इसमें दी ही दी गई है 1920। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, फीनिक्स फार्म कहाँ है? Phoenix Phoenix farm Suratgarh, Essex जो कि इंग्लैंड में है, डरबन जो कि दक्षिण अफ्रीका में है, कंपाला। तो इनमें से कौन सा यहाँ पर राइट आंसर है? वो है डरबन, यानी दक्षिण अफ्रीका में है।
अगर बात करें तो गांधी जी द्वारा वर्ष 1904 में फिनिक्स फार्म को जर्मन शिल्पकार कालेन वाक की सहायता से दक्षिण अफ्रीका के डरबन में स्थापित किया गया था। यहाँ हमारे पास एक प्रश्न, दो प्रश्न और बन जाते हैं कि ये स्थापना किसके द्वारा की गई, तो अब बात आ जाती है गांधी जी। एक क्वेश्चन यह बनता है कि कब की गई, तो एक क्वेश्चन ये हमारे पास बनता है 1904, यानी एक ही प्रश्न में कई प्रश्न हमारे पास ये बन जाते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, हिमालय की रचना समांतर विलय श्रेणियों में हुई है जिसमें से प्राचीनतम श्रेणी है श्रेणी है शिवालिक श्रेणी, निम्न हिमालय श्रेणी, बृहत हिमालय श्रेणी, धौलाधार श्रेणी। क्वेश्चन को देख लें, हिमालय की रचना समांतर विलय श्रेणियों में हुई है जिसमें प्राचीनतम जो श्रेणी है वो क्या है। राइट आंसर जो इसका है वो है बृहद हिमालय श्रेणी। हिमालय पृथ्वी की आंतरिक शक्तियों से धरातल की चट्टानों के मुड़ जाने से निर्मित बलित पर्वत होता है। हिमालय प्राचीन टेथिस सागर की विशाल भूद्रोणी से में वलन पड़ने के कारण इसका निर्माण हुआ था। इसकी विभिन्न श्रेणियां जो आपको यहाँ पे लिखी हुई भी दिखाई दे रही हैं, अलग अलग हैं। अगर इनकी हम बात करें तो वृद्ध श्रेणी की तो यहाँ पर बात हो ही गई है। अगर ऐसा मुझे कुछ याद आ रहा है, जैसे धौलाधार है, धौलाधार एवं शिवालिक, ये दो श्रेणी की अगर बात करें तो हिमालय परवर्ती काल में निर्मित श्रेणियां हैं ये दोनों, हिमालय परवर्ती काल में। इनमें से शिवालिक श्रेणी जो है वो हिमालय की सबसे नवीनतम पर्वत श्रेणी है, जो सबसे बाद में इसका निर्माण हुआ है। फिलहाल इसका जो राइट आंसर है वृद्ध हिमालय श्रेणी है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला भारत में केवल एक राज्य में फैली है? राइट आंसर है अजंता। राइट आंसर है इसका अजंता। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है, सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है नाभिकीय विखंडन के द्वारा, आयनन के द्वारा, नाभिकीय संलयन के द्वारा या ऑक्सीकरण के द्वारा। इसका राइट आंसर है नाभिकीय संलयन के द्वारा। सूर्य और तारों में ऊर्जा का जो स्रोत होता है वो नाभिकीय संचलन संलयन प्रक्रिया होती है। नाभिकीय संलयन प्रक्रिया के द्वारा ही ऊर्जा का ये स्रोत भी है माना जाता है। हाइड्रोजन जो बम का निर्माण होता है वो भी इसी प्रक्रिया का एक उदाहरण है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, ग्रेट विक्टोरियन मरुस्थल कहाँ स्थित है? ये कहाँ पर है ग्रेट विक्टोरियन मरुस्थल? राइट आंसर है ऑस्ट्रेलिया। ये ऑस्ट्रेलिया में है, जो कि बहुत बड़ा विशाल मरुस्थल है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, किस अधिनियम के द्वारा कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी? बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, किस अधिनियम के द्वारा कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी? ऑप्शन है रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ, सी है भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, डी है भारतीय संविधान उन्नीस सौ पचास। राइट आंसर जो इसका है वो है सत्रह सौ तिहत्तर वाला, यानी रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर। इसकी अगर हम बात करें पूरी विस्तार पूर्वक तो यह है इसका पूरा विस्तार, पूरी व्याख्या की। भारत में सर्वप्रथम रेगुलेटिंग अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर द्वारा कलकत्ता यानी कि बंगाल में सत्रह सौ चौहत्तर में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। यद्यपि यह देश का सर्वोच्च न्यायालय नहीं था, क्योंकि इस न्यायालय के फैसले की लंदन में प्रिवी काउंसिल में अपील की जा सकती थी। भारत शासन अधिनियम 1935 द्वारा देश में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन कब किया गया? भाषाई आधार पर। राइट आंसर है उन्नीस सौ छप्पन। उन्नीस सौ छप्पन में इसका पुनर्गठन किया गया था। यही हमारा एक प्रश्न और बन जाता है कि अग, ये अगर इसमें तारीख पूछ ली जाए तो तारीख क्या होगी, महीना क्या होगा? तो इसकी जो तारीख है वो है एक नवंबर।
एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। अगर इसका हम आधार को देखें तो इस आधार पर सर्वप्रथम गठित होने वाला राज्य, इस आधार पर सबसे प्रथम जो गठित होने वाला राज्य था वो आंध्र प्रदेश था। तो यहाँ ये प्रश्न भी हमारा बन जाता है कि सर्वप्रथम, तो सर्वप्रथम आंध्र प्रदेश है। अगर पूछा जाए स्वतंत्रता के पश्चात राज्यों के पुनर्गठन हेतु, तो इसकी वर्ष इसमें पूछा जाए तो वो उन्नीस सौ तिरपन हो जाता है। फिलहाल इसका राइट आंसर उन्नीस सौ छप्पन यानी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार ऑप्शन में दे रखा है, कभी भी निलंबित नहीं किए जा सकते, प्रधानमंत्री के निर्देशों से निलंबित हो सकते हैं, राष्ट्रपति की इच्छा इच्छा पर निलंबित हो सकते हैं, आपातकालीन स्थिति में निलंबित किए जा सकते हैं। तो राइट आंसर है डी, आपातकालीन स्थिति में इसको निलंबित किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका के अधीन रहकर कार्य करती है, क्या चीज? न्यायपालिका, विधानपालिका, चुनाव आयोग या संघ लोक सेवा आयोग। राइट आंसर है विधानपालिका। विधानपालिका यानी भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका विधानपालिका के अधीन रहकर कार्य करती है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, आकस्मिकता निधि को राष्ट्रपति कैसे व्यय कर सकता है? यानी हर देश में आकस्मिकता एक निधि होती है और इसका उपयोग राष्ट्रपति कर सकते हैं, लेकिन कब कर सकते हैं? राष्ट्रीय संकट के समय, संसदीय स्वीकृति के बाद, संसदीय स्वीकृति से पूर्व, या फिर इसको व्यय कर ही नहीं सकते। राइट आंसर है संसदीय स्वीकृति से पूर्व, यानी संसदीय स्वीकृति से पूर्व ही इसको कर सकते हैं। अगर इसके हम इसको देखें पूरे विस्तार को, तो राष्ट्रपति आकस्मिक निधि को अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के अनुसार संसद की अनुमति के पूर्व खर्च कर सकते हैं। यहाँ पर अनुच्छेद की भी बात पूछी जा सकती है, तो अनुच्छेद जो है, अनुच्छेद की बात यहाँ ये दो सौ सड़सठ, ये भी एक क्वेश्चन यहाँ पर हमारा बन जाता है दो सौ सड़सठ।
इस आकस्मिक निधि की स्थापना संसद द्वारा ही की जाती है, परंतु यह निधि पूर्ण रूप से राष्ट्रपति के अधीन होती है। राष्ट्रपति को जब भी इस निधि की आवश्यकता महसूस हो वह इसका प्रयोग कर सकते हैं। इस निधि से व्यय के लिए संसद की पूर्व मंजूरी आवश्यक नहीं है, किंतु ऐसे प्रत्येक व्यय को बाद में संसद द्वारा अनुमोदित किया जाना आवश्यक होता है। इस निधि की पूर्ति भारत की संचित निधि से की जाती है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, मानवीय गरीबी सूचकांक किस वर्ष में विकसित किया गया? मानवीय गरीबी तो ये जो किया गया था उन्नीस सौ सत्तानवे में किया गया। अगर इसको देखें तो वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे के मानव विकास रिपोर्ट में अठहत्तर देशों के संबंध में यह सूचकांक प्रथम बार प्रस्तुत किया गया था। इसमें प्रश्न ये भी आ जाता है कि कितने देशों का सूचकांक इसमें या रिपोर्ट इसमें प्रस्तुत की गई, तो वो अठहत्तर देश। यह सूचकांक आधारभूत मानवीय आवश्यकताओं से संबंधित सूचनाओं की माप करता है। तो इस तरह से उन्नीस सौ सत्तानवे। अगला क्वेश्चन है, आवृत्ति को मापा जाता है हर्ट्ज में, मीटर प्रति सेकंड में, रेडियन में या फिर बाट में। तो आवृत्ति को जो मापा जाता है वो हर्ट्ज में मापा जाता है। और इसकी बात करें तो आवृत्ति की इकाई हर्ट्ज ही होती है। कोई आवृत घटना, अब आवृत घटना क्या होती है? जैसे खाता होता है, आवृत्ति जमा खाता क्या होता है, उसमें बार बार पैसे जमा किए जाते हैं हर महीने, ऐसा नहीं कि बार बार होती है ये प्रक्रिया। तो आवृत घटना इकाई समय में जितनी बार घटित होता है उसे उस घटना की आवृत्ति ही कहते हैं। आवृत्ति को किसी साइनाकार तरंग के काला परिवर्तन, सॉरी, तरंग के कला परिवर्तन की दर से, दर के रूप में भी इसको हम समझ सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, डॉक्टरों द्वारा प्रयुक्त होने वाला स्टेथो, स्टेथोस्कोप जिस सिद्धांत पर कार्य करता है वह है। तो पहले तो हमें स्टेथोस्कोप जो होता है ये क्या होता है इसके बारे में पता होना चाहिए। जो डॉक्टरों को आपने देखा होगा कि वो कान में लगा लिया और पेट पे या हार्ट पे कहीं भी वो लगा करके चेक करते हैं, उसी को स्टेथोस्कोप कहा जाता है, जिसको साधारण भाषा में आला भी कह देते हैं। किस काम में आता है ये? ये ध्वनि तरंगों के अध्यारोपण के काम में आता है।
ज़्यादातर जो डॉक्टर हैं इसके माध्यम से हृदय तथा फेफड़ों के रोगों की पहचान को ज़्यादातर करते हैं, पेट रोग की पहचानों को। फिलहाल राइट आंसर जो उसका होगा ध्वनि तरंगों का अध्यारोपण। अगला क्वेश्चन, प्लास्टिक से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? राइट आंसर है पॉलीथिलीन। पॉलीथिलीन गैस प्लास्टिक से ही होती है। प्लास्टिक, पॉलीथीन, आप इसके संबंध को समझ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, मस्तिष्क जिम्मेदार है सोचने के लिए, हृदय गति नियंत्रण के लिए, शरीर के संतुलन के लिए या उपर्युक्त तीनों के लिए। राइट आंसर है उपर्युक्त तीनों के लिए, यानी इसके जो राइट आंसर है वो तीनों ही राइट आंसर हैं, इसलिए राइट आंसर जो हो जाएगा वो इसका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, विश्व पर्यावरण सुविधा का आरंभ हुआ था। विश्व पर्यावरण सुविधा का आरंभ हुआ था, यह आरंभ हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में, और जब आरंभ हुआ था तो एक सौ तिरासी देशों का सहयोग हुआ था, सहयोग प्राप्त हुआ था। इसमें यही प्रश्न आ जाता है, देशों की संख्या भी पूछ ली जाती है, तो एक सौ तिरासी देश यहाँ पर थे। और हाँ यही चीज़ है। इसका अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस विघटन नाभिक प्रदूषक ने हाल ही में जनता का ध्यान आकर्षित किया जो भवन निर्माण सामग्री में विद्यमान होता है? ऑप्शन है plutonium, thorium, radon, radium. Right answer thorium है। तो भवन निर्माण सामग्री के रूप में प्रयुक्त होने वाले ईंट, सीमेंट, बालू, इन सभी में विखंडनीय परमाणु खनिज थोरियम के परमाणु पाए जाने से आम लोगों की चिंता बढ़ी भी है। इसमें क्या है, थोरियम परमाणु थोरियम 232 से ही रेडियो सक्रिय तत्व यूरेनियम जो 233 इसकी वो है बनाया जाता है। थोरियम भारत के केरल राज्य के तटीय रेतीले स्थानों पर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। थोरियम का प्रयोग नाभिकीय विद्युत रिएक्टरों में भी किया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, पांच संख्याएं जिनका औसत 105 है, उनमें से पहली संख्या अन्य चार संख्याओं के योग का दो बटे पाँच गुना है, पहली संख्या होगी। अब ये क्वेश्चन तो सॉल्यूशन का है, तो सॉल्यूशन के लिए मैंने पहले ही बोला है कि मैं सारे सेट कराने के बाद एक पूरी वीडियो या दो वीडियो जो भी बनेंगी सारे न्यूमेरिकल से संबंधित ही बनाऊंगा। फिलहाल मैं इसका राइट आंसर आपको बताता हूँ। आंसर जो इसका निकल कर आएगा वो 150। लेकिन आपको एक चीज़ बता दूं, ऐसा कोई शॉर्टकट नहीं है, ऐसा कोई शॉर्टकट नहीं है जिसको हम देख करके आंसर एकदम बता सकें। मेरे पास पूरा ये सॉल्यूशन किया हुआ रखा है जिसको यहाँ पर नहीं दिखाया जा सकता है, ऐसी कोई वो नहीं है। तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। ये भी हमारे पास में क्वेश्चन जो है वो न्यूमेरिकल का ही है। क्वेश्चन है, रमेश ने एक बक्सा 10% लाभ पर सुरेश को बेचा और सुरेश ने इसे 20% लाभ पर गणेश को बेच दिया। यदि सुरेश ने चवालीस रुपये का लाभ अर्जित किया तो रमेश के लिए इस बक्से का क्रय मूल्य कितना होगा। ये भी सॉल्यूशन का है, तो इसका सॉल्यूशन का मैं आंसर यहाँ बता ही देता हूँ आपको। राइट आंसर जो इसका आएगा वो आएगा दो सौ रुपये। बाकी सॉल्यूशन करके ही पता लगेगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, एक पिता और पुत्र मिलकर किसी कार्य को 24 दिनों में पूरा कर सकते हैं। यदि अंतिम छः दिन पिता अकेले कार्य करता है तो कार्य 26 दिनों में समाप्त हो जाता है। पुत्र अकेले कितने दिनों में इस कार्य को कर सकता है? इन क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चनों के लिए मैंने आपको बताया कि लगभग लगभग 10, 12, 15 वर्ष पहले की हाई स्कूल की आप बुक उठा लें गणित की, वो भी प्रारंभिक गणित की, तो उसमें ये सारे क्वेश्चन आपको मिलेंगे, आप वहाँ से रिवीजन कर सकते हैं। राइट आंसर इसका जो होगा, राइट आंसर इसका जो है बहत्तर आना चाहिए, बहत्तर इसका राइट आंसर आएगा। बाकी सॉल्यूशन से ही पता लगेगा, ये तो मैंने देख के बता दिया है। अगला क्वेश्चन, नीचे दी गई गति वाली निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सी कार सबसे तेज है? 25 किलोमीटर प्रति घंटा, सॉरी नब ए, ए ऑप्शन जो है 90 किलोमीटर प्रति घंटा, बी है 25 मीटर प्रति सेकंड, सी है 1500 मीटर प्रति मिनट और डी है 100 किलोमीटर प्रति घंटा।
राइट आंसर जो इसका होगा वो होगा 100 किलोमीटर प्रति घंटा। इसको सॉल्व करने के लिए हमें सभी को, सभी ऑप्शनों को प्रति घंटा के हिसाब से कर लेना है, उसी से पता लगेगा। तो उसके हिसाब से 100 किलोमीटर प्रति घंटा सबसे तेज गति है। अगला क्वेश्चन है, स्वच्छ भारत पुरस्कार 2020 में किस राज्य ने प्रथम स्थान प्राप्त किया था? यहाँ बात चल रही है भारत की। राइट आंसर इसका है गुजरात। गुजरात ने ये खिताब जीता था। और यहाँ जल शक्ति मंत्रालय द्वारा 2 अक्टूबर 2020 को स्वच्छ भारत दिवस के अवसर पर विभिन्न श्रेणियों में राज्यों को पुरस्कृत किया था किया था। इसमें गुजरात को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ था। या तारीख भी पूछी जा सकती है तो स्वच्छ भारत से संबंधित अगर आ रही है तो स्वच्छ भारत का जो मिशन का सपना था वो गांधी जी का था। और गांधी जी का जो जन्म दिवस के रूप में इसको स्वच्छता दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो आंखें बंद करके थोड़ा सा सोच करके इस पर हम टिक लगा सकते हैं 2 अक्टूबर। लेकिन यहाँ सन तो दे ही रखी है 2020, तो 2 अक्टूबर ये भी क्वेश्चन हमारा पक्का हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक में भारतीय टीम का स्पॉन्सर कौन सा ग्रुप होगा? टोक्यो ओलंपिक में भारतीय टीम का स्पॉन्सर कौन सा ग्रुप होगा? Jio group, Byju's, Inox group या अनअकैडमी? राइट आंसर है इसका आइनॉक्स। जो आइनॉक्स ग्रुप है वो आइनॉक्स ग्रुप है क्या? ये आइनॉक्स ग्रुप जो है ये वो एक मनोरंजन कंपनी है। ये मल्टीप्लेक्स चेन के अलावा चिकित्सा एवं क्रायोजेनिक उपकरण आदि भी बनाने वाली गतिविधियों में शामिल होती है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, भारतीय सेना को सटीक निगरानी की सूचना उपलब्ध कराने में सक्षम ड्रोन भारत किस संस्थान द्वारा विकसित किया गया? राइट आंसर जो इसका है वो हमारे पास है D R D O. D R D O ये रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन, इसका ये फुल फॉर्म होती है डी आर डी ओ। इसके द्वारा भारतीय सेना को भारत, इस जो भारत नामक है ये वो पूरा इसका नाम भारत नामक ड्रोन सौंपा गया था। स्वदेशी तकनीकी द्वारा विकसित यह ड्रोन पूर्वी लद्दाख में तैनात किया गया हुआ है।
अगला क्वेश्चन है, युद्ध सेवा मेडल पाने वाली पहली महिला निम्न में से कौन बन गई थी? युद्ध सेवा मेडल मिंटी अग्रवाल, अवनी चतुर्वेदी, भावना कंठ, शिवांगी सिंह। राइट आंसर है मिंटी अग्रवाल। ये तो नाम सुना हुआ होगा, मिंटी अग्रवाल। मिंटी अग्रवाल को एयरफोर्स डे पर युद्ध सेवा पदक से सम्मानित भी किया गया था। यह पदक पाने वाली पहली महिला थी। बालाकोट एयर स्ट्राइक अभियान में मिंटी अग्रवाल में अग्रवाल ने उड़ान नियंत्रण की अहम भूमिका निभाई थी। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2020 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, यानी कौन सा इसमें गलत है? राइट आंसर इसका है सुमेलित नहीं है, या निगेटिव क्वेश्चन आंसर पूछा है, आंसर जो पूछा वो निगेटिव। तो स्वीडन एक, स्वीडन एक सही है, भारत एक सही है। इसका जो राइट आंसर होगा निगेटिव नॉर्वे, नॉर्वे चार, जबकि नॉर्वे का जो है वो पाँच है, इसलिए राइट आंसर ए ही होगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस नगर में भारत का क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्र स्थित है? वाराणसी, लखनऊ, इलाहाबाद या मेरठ? राइट आंसर है, राइट आंसर इसका होगा इलाहाबाद होना चाहिए। प्रयागराज जो इसका नाम है इलाहाबाद, इलाहाबाद ही है। भारत का उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक परिषद उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में अवस्थित है, यानी प्रतिस्थापित है। अगला क्वेश्चन है, भारत में नलकूप एवं कूप से संचित सिंचित अधिकतम क्षेत्र वाला राज्य है, यानी नलकूप एवं कूप से जो सिंचित होता है अधिकतम क्षेत्र वाला वो कौन सा राज्य है? राइट आंसर है वो है उत्तर प्रदेश। नलकूप और कूप से ही सिंचित होती है यहाँ पर खेती। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, जैसे लंबा किसी वस्तु से संबद्ध है उसी तरह तीव्र संबद्ध है निम्न में से किसे? तीव्र।
मुलायम, धीमा, ध्वनि, स्वर स्तर। अब यहाँ पर दे रखा ऑप्शन एक, यानी option A B C D. तो राइट आंसर जो यहाँ पर होगा तीव्र, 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 तीव्र की बात है, ध्वनि तीव्र होती है। राइट आंसर सी होगा, ठीक सी ही होगा। अगला क्वेश्चन है श्रेणी तेरह, चौदह, अठारह, सत्ताईस, तैंतालीस, आगे कॉलम खाली है, मैं अगली संख्या होनी चाहिए। अब वो क्या संख्या होनी चाहिए? तो सॉल्यूशन का ही आंसर ये हमारे पास में है। अगर हम इसका सॉल्यूशन करें तो राइट आंसर जो इसका आएगा वो अड़सठ निकल करके आएगा, यानी डी। तेरह और चौदह में अगर हम देखें तो प्लस वन स्क्वायर की यहाँ बात आती है, चौदह से अट्ठारह तो टू स्क्वायर की यहाँ बीच में बात आ रही है, और अट्ठारह से सत्ताईस देखें तो थ्री स्क्वायर की बात आ रही है, सत्ताईस से तैंतालीस का अगर हम देखें तो फोर स्क्वायर की बात आ रही है। अभी यहाँ पर जो स्क्वायर आया वन टू थ्री फोर सब स्क्वायर आया, तो तैंतालीस के बाद जब जगह खाली है तो यहाँ क्रम में आ रही है तो फाइव स्क्वायर यहाँ पर आना चाहिए, और फाइव स्क्वायर के अनुसार जब संख्या देखी जाएगी तो वो अड़सठ निकल करके आएगी। सॉल्यूशन के लिए यहाँ पर स्क्रीन छोटी है, नहीं हो सकता। अगला क्वेश्चन है, पांच किताबें ए बी सी डी और ई एक मेज पर रखी हैं। किताब डी किताब सी के नीचे है तथा किताब बी तथा किताब बी किताब ई के नीचे है। किताब ए किताब सी के ऊपर है लेकिन किताब बी के नीचे है। सबसे ऊपर और सबसे नीचे रखी किताबें होंगी। तो राइट आंसर जो इसका होगा, सबसे ऊपर और सबसे नीचे की किताब की बात आ रही है, तो सबसे ऊपर जो किताब होगी वो होगी ई और डी। क्वेश्चन कई बार आप इसको पढ़ेंगे तब ये समझ में आएगा, और इसको आप कॉलम बना लें, कॉलम बना बना करके जब इसको लिखना शुरू करेंगे और ऊपर और नीचे की बात आ रही है तो इस तरह से आप कॉलम यहाँ बना सकते हैं। जितनी किताबों की आवश्यकता है, ये एक दो तीन चार पाँच, पाँच ही किताबें यहाँ पर हो रही हैं ए बी सी डी। अब यहाँ पर इस प्रश्न को एक बार देखेंगे तब ये समझ में आएगा, किताब डी सी के नीचे है, किताब जो डी है वो सी के नीचे है, यहीं से शुरुआत हो जाएगी। तो यहाँ पर आ जाएगा आपका डी, अब ये सी के नीचे है तो यहाँ पर आपका सी आ गया। आगे क्या कहता है, किताब बी किताब ई के नीचे है, किताब बी ई के नीचे है, तो ई तो हमारा यहाँ आ गया और बी इसके नीचे है ये। अब क्या रह गया, ठीक है, किताब ए सी के ऊपर है तो सी के ऊपर ई आ गया। ये हमारे पास पूरा क्रम बन चुका है। आगे कह रहा है लेकिन किताब बी के नीचे है, यानी इसकी बात जो है किताब ए जो है वो सी के ऊपर है और बी के नीचे है, तो यहाँ पर बिल्कुल सही आ गया है। अब यहाँ पर सबसे ऊपर सबसे नीचे जो किताब आ रही है वो ए, ए वो ई और डी आ रही है, यानी राइट ऑप्शन हमारा बी हो गया। अगला क्वेश्चन है, शंघाई सहयोग संगठन के शासनाध्यक्षों का 19वां नियमित शिखर सम्मेलन 30 नवंबर 2020 को वर्चुअल बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया था? राइट आंसर है यहाँ पर वेंकैया नायडू। वर्चुअल यहाँ पर बैठक हुई। अगर इसकी हम पूरी बात को देखें तो शंघाई संग, संग, सहयोग संगठन जो जैसे शॉर्ट में एस सी ओ का नाम इसको दिया गया था कि शासनाध्यक्ष शासनाध्यक्षों का शासन अध्यादेशों इसको हम होना चाहिए था। उन्नीसवां नियमित शिखर सम्मेलन भारत की मेजबानी में 30 नवंबर 2020 को वर्चुअल माध्यम से संपन्न हुआ था। यहाँ पर एक डेट भी आपकी यहाँ क्लियर हो रही है कि कब हुआ था, तो यहाँ पर डेट का भी हमारा बन सकता है 30 नवंबर 2020। इस सम्मेलन की अध्यक्षता उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने की थी। भारत ने 2017 में एस सी ओ की सदस्यता ग्रहण की। यहाँ पे ये प्रश्न भी बनता है कि भारत ने इसकी सदस्यता कब ग्रहण की है, तो 2017। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, नवंबर 2020 में अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन I M O जिसको कहा जाता है कि समुद्री सुरक्षा समिति ने किस देश के क्षेत्रीय नेविगेशन को मान्यता दी? राइट आंसर है वो मान्यता भारत के ही द्वारा दी गई है, ए ऑप्शन। अंतर्राष्ट्रीय संगठन I M O की समुद्री सुरक्षा समिति ने अपने 102वें सत्र के दौरान Indian regional navigation satellite system को हिंद महासागर क्षेत्र में संचालन के लिए भारत को मान्यता प्रदान की।
भारत यह मान्यता पाने वाला चौथा देश है। प्रश्न ये भी आ जाता है कि ये कौन सा स्थान रखता है ये मान्यता पाने वाला, तो चौथा स्थान। पूर्व में अमेरिका, रूस एवं चीन इसकी मान्यता प्राप्त कर चुके हैं। सबसे पहले अमेरिका प्रथम स्थान पर आता है, दूसरे नंबर पर रूस, तीसरे नंबर पर चीन और चौथे नंबर पर भारत। तो ये क्वेश्चन हमारे पास हो गए चालीस क्वेश्चन। बाकी इसी तरह के क्वेश्चनों के साथ अगली वीडियो में प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए आप इसे देखते रहिए और क्वेश्चन जब ही पक्के होते हैं जब क्वेश्चनों को बार-बार देखा और पढ़ा जाए। तब तक के लिए धन्यवाद।